तो hello gamer, it is me cellzo और fast food Manger के एक और एक एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। तो पिछले वीडियो में आपने देखा था कि यहाँ पर हमने इस रूम का सेटअप पूरा कंप्लीट कर दिया है, टीवी वगैरह, सोफा वगैरह सब कुछ ले लिया है। तो कम से कम यहाँ पर एक जो सेटअप है हमारा वो कंप्लीट हो चुका है। फिलहाल भाई अभी यहाँ पर सुबह के साढ़े छः बज चुके हैं और मौसम भी आज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो आज के दिन हमें काफ़ी ज़्यादा काम करना है, तो फटाफट चलते हैं हम अपने काम की तरफ। तो पिछली वीडियो में आपने ये भी देखा था कि यहाँ पर हमने एक नई दुकान ली है जिसमें आज हमें काम शुरू करना है। लेकिन उससे पहले भाई जो हमारी पुरानी दुकान थी ना, उसमें जितना भी सामान है वो हमको बेचना है, ताकि भाई हमारा जितना भी सामान है वो ख़राब ना हो। हम नई दुकान में जाएंगे तो नया सामान लेंगे, जाहिर सी बात है। ओ एक मिनट भाई, यहाँ पर तो मेरे कुछ पैसे भी रखे हुए। अरे भाई शुक्र है किसी ने चोरी नहीं करे, मुझे लगा था कोई चोरी चकारी ना कर ले। लेकिन भाई यहाँ के लोग मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा ईमानदार है, तभी इन्होंने मेरा यहाँ से कैश वगैरह भी नहीं चक्का। फिलहाल भाई यहाँ पर अभी हम जाने वाले हैं अपने नई Shop की तरफ। मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारी नई Shop है ना, वो कितनी ज़्यादा धमाकेदार है। मतलब अभी हमने वहाँ पर कुछ लिया तो नहीं है, लेकिन भाई थोड़े टाइम बाद वहाँ पर हम काफ़ी कुछ लेने वाले, जैसे कि यहाँ पर हम हॉट डॉग मशीन लेने वाले, एक नया यहाँ पर हम वर्कर रखने वाले जो वहाँ पर हॉट डॉग वगैरह बनाएगा और वहाँ के जितने भी कस्टमर होंगे उनको खिलाएगा और ऑटोमेटिकली भाई हमको पैसे बना के देगा। तो ये सब होने वाला है इस नई वीडियो में। तो ये वो नया Shop है जो हमने लिया है। फिलहाल अभी काफ़ी ज़्यादा बेकार लग रहा है, पर चलो कोई बात नहीं, इसको हम आज कस्टमाइज़ करने वाले, मतलब इसका यहाँ पर नाम वगैरह रखेंगे, थोड़ी यहाँ पर शीशे वगैरह चेंज करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर नाम रखते हैं अपने दुकान का, तो क्या नाम रखे, एक मिनट, cellzo रख देते हैं। cellzo पहले भी रखा था, कोई नहीं दोबारा से रख देते हैं। cellzo Shop ठीक है या फिर cellzo रख दे, cellzo Shop रखते हैं। उसके बाद भी हमको यहाँ पर इसको ना अपना थोड़ा मेंटेन वगैरह भी करना है, थोड़े शीशे वगैरह भी चेंज करवाने हैं, नया लुक देना है, ताकि ये जो दुकान है सबसे ज़्यादा अलग लगे। जितनी अलग ये दुकान लगेगी ना, उतने ज़्यादा कस्टमर आएंगे देखने के लिए कि इस दुकान में है क्या। तो यहाँ पर थोड़ा सा कस्टमाइज़ करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ फाइनली कस्टमाइज़ होके ना कैसा लगने वाला है। तो गाइस भाई यहाँ पर देखो हमने काफ़ी कुछ सेट कर लिया है। तो फाइनली हमारा जो लुक आने वाला है जो अपनी दुकान का, वो कुछ इस तरीके का आने वाला है। यहाँ पर देखो मैंने हॉट डॉग वाला लोगो भी लगा कर रखा हुआ है, ताकि यहाँ पर कोई भी कस्टमर आएगा तो उसको पता लग जाएगा कि बेसिकली इस दुकान में सबसे ज़्यादा फेमस क्या चीज़ है, वो है हमारा हॉट डॉग। तो अगर किसी को भी हॉट डॉग खाना होगा ना तो वो देख के ही आ जाएगा इस दुकान की तरफ। तो भाई यहाँ पर हमारी जो दुकान है काफ़ी हद तक कस्टमाइज़ हो चुकी है। जितना बढ़िया हम इसे लुक दे सकते थे मैंने दे दिया है, हॉरर से एकदम हट के। तो अब भाई यहाँ पर कस्टमर आना शुरू हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले मुझे यहाँ पर कुछ सामान वगैरह लेना होगा। लेकिन फिलहाल अभी तो हम उस दुकान को छोड़ने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास जो पुरानी दुकान थी उधर भी काफ़ी कुछ रखा हुआ सामान। तो सबसे पहले हमको उनको बेचना होगा कि अगर ज़्यादा देर तक हम उनको ऐसे खुले में रखेंगे ना तो ये सब के सब ख़राब हो जाएंगे और ये सब के सब हमें फेंकने पड़ेंगे, तो इससे हमारे बिजनेस में ना काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो अभी तो भाई यहाँ पर ये नुकसान मैं बिल्कुल भी नहीं उठाने वाला हूँ, क्योंकि हम नए नए हैं और हमारे पास पैसों की काफ़ी ज़्यादा कमी है। इसलिए यहाँ पर हम कुछ टाइम तक जितने भी सामान हम बेच सकते हैं उनको बेचेंगे और उसके बाद हम जाएंगे अपनी नई दुकान के लिए सामान लेने के लिए और साथ ही साथ कुछ नई चीज़ लेने के लिए, जैसे हॉट डॉग बनाने के लिए यहाँ पर हमको नई नई मशीन चाहिए होगी, तो वो भी देखेंगे कि कौन कौन सी मशीन हमें लेनी है, क्या कुछ करेंगे वो आगे की वीडियो में पता लगेगा। लेकिन अगर आप अभी तक मेरी वीडियो को देख रहे हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो यार। पिछली वीडियो में तो भाई आपने लाइक की भरमार कर दी थी, तो इस बार भी आप इस वीडियो पे लाइक दबा दब दे दो ताकि आने वाली वीडियो ना और भी ज़्यादा मज़ेदार हो। फिलहाल भाई यहाँ पर सब कुछ सामान सेट है, मैंने सब कुछ सेट कर लिया है। जितने भी मेरे पास सामान है उनको आउट ऑफ स्टॉक कर दिया है, बस कुछ ही सामान को मैंने अपने पास रखा हुआ है जिनके प्राइस भी मैंने घटा दिए ताकि यार ये सब सामान ना हमारे फटाफट बिक जाए। ठीक है, मुझे इन सामानों को फटाफट बेचना है, तो जितने भी सामान है यहाँ पर बेच सकते हैं हम बेचेंगे आज के दिन। ओ यहाँ पर पहले कस्टमर हमारे आ चुके हैं जिनको यहाँ पर एक डोनेट चाहिए और एक कॉफ़ी चाहिए। ठीक है, तो डोनेट मैंने इनको दे दिया है और पुरानी कॉफ़ी थी वो दे के देखते नहीं, ये वाली कॉफ़ी उनको पसंद नहीं आई, तो दोबारा से हम यहाँ पर एक फ्रेश इनके लिए कॉफ़ी बनाते हैं। ठीक है, कॉफ़ी बनाने को रख दिया, कॉफ़ी में हल्का सा दूध और चीनी डालनी पड़ेगी, वो उनको चाहिए। ठीक है, यहाँ पर दो तीन और कस्टमर आ चुके हैं जिनको यहाँ पर मैं डोनेट दे देता हूँ। ये लो एक और एक डोनेट। ठीक है भाई, और ये भी इनकी कॉफ़ी तैयार हो चुकी है। सर आपकी कॉफ़ी तैयार हो चुकी है। ठीक है भाई, उनको भी दे दिया। अब यहाँ पर बस एक ही लेडीज़ है जिनको यहाँ पर चाहिए एक डोनेट और एक कॉफ़ी। एक मिनट, ये नीचे कैसे गिर गया। ये लो सर आपकी डोनेट और आपको एक कॉफ़ी भी चाहिए थी, कॉफ़ी बनाने के लिए रख देते हैं। ठीक है भाई, यहाँ पर अरे यार एक मिनट, एक गिलास रखना भूल गया मैं। ठीक है, यहाँ पर ये वाली कॉफ़ी चाहिए इनको। ठीक है भाई, यहाँ पर कॉफ़ी बनी शुरू हो चुकी है और जैसे जैसे भाई यहाँ पर हमारा जितना सामान बिकते जाएंगे ना उतना भाई यहाँ पर हमको फ़ायदा होता रहेगा। तो एक मिनट भाई, इतने ज़्यादा कस्टमर आने शुरू हो गए यार। यहाँ पर यही होता है शुरू शुरू में कोई भी कस्टमर नहीं आता है, लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर इतने सारे कस्टमर आते हैं ना कि उनको हैंडल करना मुश्किल होता है। एक मिनट, ये कॉफ़ी किसकी थी? अच्छा, ये मैम की कॉफ़ी थी, मैं किसी और को ही दे रहा था। तो भाई यहाँ पर बस यही है कि यार ऑर्डर भी याद रखने पड़ते हैं कि किसने कौन सा ऑर्डर लिया हुआ है। और यहाँ पर दोबारा से कॉफ़ी बनाने के लिए रख दिया। भाई लोग तो कॉफ़ी इतनी ज़्यादा पी रहे, क्या बात है। आज तो यार लोग लगा लग कॉफ़ी पी रहे हैं, नहीं तो कल परसों तो भाई पी नहीं रहे थे कॉफ़ी। और अरे यार ये मेरा कप क्यों ख़त्म हो जाता है बार बार। ठीक है, दोबारा से कॉफ़ी। यहाँ पर अभी मेरे को ना चार कॉफ़ी के ऑर्डर, पांच कॉफ़ी के ऑर्डर आ चुके हैं भाई। लगता है मेरे को यहाँ पर कॉफ़ी के ना रेट बढ़ाना पड़ेगा, यहाँ के लोग कुछ ज़्यादा ही कॉफ़ी पी रहे हैं। पर चलो कोई बात नहीं, आज के दिन हम इन्हें सस्ता दे देते हैं, क्योंकि वैसे भी हमने यार यहाँ पर सारा सामान बेचना है। उसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे एक नई दुकान की तरफ। तो यहाँ पर यार जितना भी हम इनको बेच सकते बेचेंगे। इन्हें कौन सा पता कि भाई यहाँ पर सामान कितना पुराना है, ये सोचे सब कुछ नया नया है।
इनको ये भी नहीं पता ये सब सामान अब बहुत ज़्यादा पुराना है और ज़्यादा देर तक ये सामान ऐसे पड़े रहेंगे ना तो ये ख़राब हो जाएंगे। और हाँ, ख़राब होने से याद आया कि भाई यहाँ पर ना मेरे को ना एक फ्रिज भी लेके आना है ताकि जिसके अंदर मैं सामान वगैरह रख सकूँ, और सामान रखूँगा तो वो भाई जल्दी ख़राब भी नहीं होंगे। एक मिनट भाई, देखो भाई यहाँ पर ये वाला सामान ख़राब हो चुका है तो इसको भाई मैं बेच नहीं सकता हूँ। तो अब ये जितना भी सामान था ना ये मेरा फ्री में बर्बाद हो गया, तो इसके मुझे पैसे नहीं मिलेंगे। तो ये मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर सारा सामान मेरा बर्बाद होए। बेशक भाई उनके मुझे यहाँ पर कम पैसे मिल जाए, लेकिन कुछ ना कुछ तो मिले, क्योंकि मैं भाई कुछ ना कुछ तो मिलेगा तो थोड़ा बहुत तो भाई पैसे रिकवर हो जाएंगे। लेकिन अगर वही सामान ख़राब हो जाएगा ना तो बस वो फेंकने के काम आएगा और किसी भी काम नहीं आएगा और मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। इसलिए भाई यहाँ पर मैं ना सस्ता सामान बेचूंगा, लेकिन बेचूंगा ज़रूर। तो जितना भी सामान मैं यहाँ पर मैं बेच सकता हूँ बेचने की कोशिश करूँगा। और उसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे एक नई जगह की तरफ। तो कॉफ़ी, दो कॉफ़ी बनानी है बस। यार यहाँ पर मुझे एक एम्प्लॉय रखना था, लेकिन भाई मेरे ख्याल से वो एम्प्लॉय ना खाली खाना वगैरह बना सकता है, तो उसको मैं बड़े रेस्टोरेंट में रख सकता हूँ। छोटे मोटे रेस्टोरेंट में मुझे खुद ही काम करना पड़ेगा, जैसे कि हमारा ठेला ये बहुत छोटा है तो इधर भाई मुझे खुद से काम करना पड़ेगा। लेकिन जो हमारा हॉटडॉग रूम है ना, जो हमने हॉटडॉग Shop ली है, वहाँ पर शायद से मैं अपना वर्कर हायर कर सकता हूँ और वही वहाँ पर वो काम करेगा। फिलहाल मुझे अभी बिल्कुल भी नहीं पता उसे हम कैसे काम कराते हैं, कितनी पगार देनी होगी मुझे, कैसे हॉटडॉग बनाते, कुछ भी नहीं पता। वो सब हमें धीरे धीरे पता लगा जब हम काम को धीरे धीरे करेंगे, क्योंकि आपको पता ही है एकदम से तो किसी को कुछ भी पता नहीं लगता है। पर तब भी मैं अपना पूरा बेस्ट तैयार करूंगा ताकि भाई यहाँ पर ना मेरे को बिल्कुल भी गलती ना हो, बिल्कुल भी मेरे पैसे बर्बाद ना हो। तो बस यहाँ पर एक लास्ट ऑर्डर रह गया है जो है कॉफ़ी का। कॉफ़ी विद यहाँ पर एक शुगर डालनी है। ठीक है भाई, ये रेडी हो चुका है। ये लो मैम आपका कॉफ़ी। ठीक है भाई, यहाँ पर फाइनली जितने भी कस्टमर थे उन सबको हमने भाई यहाँ पर खाना पीना खिला दिया है। तो जितने भी ऑर्डर थे वो यहाँ पर ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ों को मैं आउट ऑफ स्टॉक कर देता हूँ जो ख़त्म हो चुके हैं। ठीक है, ये भी है मेरे पास। एक मिनट, कॉफ़ी तो भाई यार बहुत लोग पी रहे इसलिए आउट ऑफ स्टॉक कर दिया है। ठीक है भाई, अब यहाँ पर ना कुछ कुछ मैंने ऐसी चीज़ों को ज़्यादा रख लिया जो मेरे पास ज़्यादा रखी हुई है, तो वो अब यहाँ पर कस्टमर ऑर्डर करेंगे। बाकी कॉफ़ी वगैरह सब मैंने बंद कर दिया, आउट ऑफ स्टॉक कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर कॉफ़ी के ऑर्डर इतने ज़्यादा हो जाते हैं मेरे से कभी कभी तो हैंडल ही नहीं होते। मतलब भाई कभी कभी तो यहाँ पर सात आठ कॉफ़ी के ऑर्डर आते हैं। भाई मैं अकेला बंदा अकेली मशीन को कितने बारी चलाऊंगा। तो देखते भाई यहाँ पर थोड़ी देर तक हम, ओ भाई यहाँ पर इतने सारे श्रिम्प के ऑर्डर आ गए। कोई बात नहीं भाई, ये तो बड़ी ईजिली हम इनको दे सकते हैं, बस चक के इनको देनी है, कुछ भी यहाँ पर मिक्स नहीं करना है। ये लो भाई आपको तीन ऑर्डर थे आपके, ये लो एक दो, ये लो सर आपके तीन हो गए ना। ठीक है भाई तीन हो गए, और इसके एक ही है बस। अरे कुछ ज़्यादा ऑर्डर करना भाई, तो एक दो से मेरा कुछ नहीं होता है। तो यहाँ पर एक मैम का ऑर्डर आ गया चुका है, एक श्रिम्प का और एक कोल्ड ड्रिंक का। ठीक है, अरे कोल्ड ड्रिंक भी मेरे पास ख़त्म होगी, मुझे कोल्ड ड्रिंक भी आउट ऑफ स्टॉक करनी पड़ेगी यार।
ठीक है, कोई बात नहीं, हम कोल्ड ड्रिंक को भी आउट ऑफ स्टॉक कर देते हैं। मेरे को पता नहीं था भाई मेरे पास कोल्ड ड्रिंक पड़ी नहीं है, हालांकि मेरे पास इन्वेंट्री में तो पड़ी हुई है, लेकिन मैं उसको अभी यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि ये सब हम नया सामान नई दुकान पे करेंगे। जो यहाँ पर खुला हुआ सामान है ना, बस उनको हमको बेचना है ताकि ये बर्बाद ना होए। ठीक है भाई, यहाँ पर इसने ये ऑर्डर करा, ठीक है, दो यहाँ पर दोबारा से ऑर्डर कर चुके हैं कोल्ड ड्रिंक के, पर कोल्ड ड्रिंक हमारे पास नहीं पड़ी है और वो हमने आउट ऑफ स्टॉक भी कर ही दिया है। एक मिनट, यहाँ पर एक कस्टमर आ चुके हैं, इनको ये देना है। अरे नहीं यार, यहाँ पर ये भी ख़राब हो गया। देखो भाई, अब इनको मैं किसी को बेच नहीं सकता, ये सबका सब भाई यहाँ पर ना फेंकने को कह रहा है और ये सबका सब कूड़े में जा रहा है। तो इतने सारे मेरे पैसे बर्बाद हो गए इन चक्करों में। यहाँ पर इनको मेरे को ना पहले खिलाना चाहिए था कस्टमरों को। तो भाई यहाँ पर हमने अपनी दुकान को बंद कर दिया क्योंकि यहाँ पर जितने भी सामान थे वो सब ख़राब हो चुके हैं। हाँ, कुछ कुछ रहते अभी भी, लेकिन उनको हम बाद में बेचेंगे। फिलहाल यहाँ पर कुछ कैश हमारे जमा हो चुके हैं, तो देख लेते हैं कितने ज़्यादा है। ओहो तेरी की भाई, काफ़ी ज़्यादा अच्छा पैसा हमने कमा लिया, कम से कम 200 डॉलर तो हमने बना ही लिए और अभी टाइम भी है। तो क्यों ना भाई यहाँ पर हम चलते हैं मॉल की तरफ, वहाँ पर हम काफ़ी कुछ नया लेने वाले हैं। सबसे पहले हम वहाँ पर लेंगे हॉट डॉग और हॉट डॉग की मशीन लेंगे और ये भी जानेंगे ये हॉट डॉग बनता कैसे है, मुझे तो बनाना भी नहीं आता। और केचप वगैरह भी ले लेंगे, हाँ हॉट डॉग में तो केचप चाहिए होता है, तो ये मेरे को चाहिए होगा भाई। तो कितने हॉट डॉग बाय करें यहाँ पर, दस बाय कर ले क्या? मेरे ख्याल से भाई यहाँ पर दस हॉट डॉग काफ़ी होंगे। एक तो वैसे भी मुझे बनाना नहीं आता है और मैं चाहता भी नहीं कि यहाँ पर मैं फालतू में इतने ज़्यादा हॉट डॉग ले लूँ कि सारे के सारे बर्बाद हो जाएं, इसलिए मेरे ख्याल से दस हॉट डॉग काफ़ी रहेंगे। और थोड़ा सा केचप वगैरह भी ले लेंगे ना, केचप तो ज़रूरी है भाई हॉट डॉग के साथ, बिना केचप के यहाँ पर कस्टमर को बिल्कुल भी मज़ा नहीं आने वाला है। तो कौन सा केचप ले, रेड ले लेगा? रेड भी मैं तो सोच रहा हूँ सारे के सारे केचप ले ही लेता हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर कस्टमरों को ना काफ़ी तरह के भाई हॉट डॉग खाना पसंद है। किसी को यहाँ पर स्पाइसी खाना पसंद है, कहीं को मीठा, कहीं को चटपटा, तो सारे के सारे केचप हम ले ही लेते हैं। और वैसे भी भाई यहाँ पर मेरी इन्वेंट्री अब फुल हो चुकी है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर पहले हम जाते हैं अपने घर की तरफ और उसके बाद सोते हैं, सुबह उठते हैं। और वैसे भी यहाँ पर रात तो काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो सीधा हम चलते हैं अपने होटल रूम में और वहाँ पर सोते हैं और सुबह उठ के वापस से लगते हैं काम पे, ठीक है। तो देखते भाई यहाँ पर सामान तो हमने काफ़ी कुछ ले लिया है, हालांकि मुझे पता नहीं है, बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि हम हॉट डॉग कैसे बनाते हैं, पर चलो कोई बात नहीं, धीरे धीरे हम यहाँ पर सीख ही जाएंगे। तो ये रहा मेरा आलीशान बेड, तो फटाफट यहाँ पर सोते और सो के फटाफट से उठते। तो गाइस भाई यहाँ पर हम सो के उठ भी चुके हैं और यहाँ पर अभी मेरे ख्याल से टाइम हो रहा होगा छः बजे का, क्योंकि मैं रोज़ छः बजे टाइम से उठ जाता हूँ। देखो हाँ दस मिनट थोड़ा लेट हो गया हो, पर तब भी छः बोल सकते हैं, छः बज चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पर जाएंगे अपने नए Shop की तरफ और वहाँ पर हमारे पास जितना भी सामान है ना वो सब हम रखने वाले हैं। और उसके बाद दोबारा से जाने वाले हम यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक Shop की तरफ, ताकि वहाँ से हम ना हॉट डॉग को गर्म करने के लिए सामान ले ले, पकाने के लिए सामान ले ले, क्योंकि हॉट डॉग बनने आने के लिए हमको अलग से मशीन चाहिए। तो देखते भाई यहाँ पर कौन कौन सी मशीन कितने रुपए में हमें मिलेगी।
तो ये रहा भाई हमारा जो स्टोर, कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। सबसे बढ़िया तो भाई इसका जो मुझे शीशा है ना वो लग रहा है एकदम डार्क ब्लू रंग का। और नीचे की तरफ देखो भाई यहाँ पर कितना बढ़िया रंग मैंने कर रखा है फ्लोर में। तो सारा का सारा सामान भाई हम यहाँ पर ना अनलोड कर देते। देखो भाई कितना ज़्यादा सामान मैंने रखा अपनी इन्वेंट्री में। और यहाँ पर हम काफ़ी कुछ नया मशीन लेने वाले। मैं सोच रहा हूँ क्यों ना भाई यहाँ पर ना हम एक अपने लिए स्पेशल एक फ्रिज भी ले लें, ताकि उसके अंदर भाई हम बियर वगैरह और ये कोल्ड ड्रिंक वगैरह सब कुछ रख सके, ठीक है, ताकि ये ख़राब ना हो जल्दी। और देखते भाई यार हम फ्रिज में क्या क्या रख सकते हैं। अगर यहाँ पर हम ये कुकीज़ वगैरह भी रख सकेंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया होगा, ताकि भाई ये जल्दी ख़राब ना होए। तो गाइस भाई यहाँ पर हमारे पास जितना भी सामान था वो सब का सब हमने भाई यार अनलोड कर दिया है। मतलब भाई यहाँ पर अब मेरी इन्वेंट्री पूरी की पूरी खाली हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पर चलते हैं एक नई Shop की तरफ, मतलब अपनी इलेक्ट्रॉनिक Shop की तरफ, और वहाँ से कुछ नई नई मशीनें लेके आते हैं। और कुछ यहाँ पर हमको खाने पीने का सामान भी लेना था जो पिछली बारी अधूरा रह गया था, ठीक है। तो भाई यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं अपने इलेक्ट्रॉनिक Shop की तरफ। तो यहाँ पर हम पहले बाय कर लेते हैं ये रोलर ग्रिल, ठीक है, आ, ये बाय कर लिया है। और ये फ्रिज भी बाय कर ही लेते यार, ठीक है। ये 400 डॉलर का कितना ज़्यादा महंगा है, पर चलो कोई बात नहीं, इसको भी हमने यहाँ पर बाय कर लिया है। और यहाँ पर ये भी चाहिए था प्रेस ग्रिल 180 डॉलर का। तो गाइस भाई आज तो हमने काफ़ी तगड़ी शॉपिंग कर ली है। मतलब भाई यहाँ पर हमने ना कम से कम एक हज़ार डॉलर बर्बाद कर दिया अपने, पर चलो कोई बात नहीं, ये सब हमने इन्वेस्ट कर दिया अपने बिजनेस में। अब देखते भाई इस बिजनेस से हम कितना ज़्यादा पैसा कमाते हैं। उम्मीद है भाई यहाँ पर एक हज़ार खर्चा तो कम से कम दस हज़ार ये बिजनेस हमें बना के देगा, तो ही फ़ायदा होगा हमें। तो यहाँ पर ये क्या क्या सामान है, ओ भाई मेरे को तो यूज़ भी करना नहीं आता कि कौन सा सामान कैसे यूज़ करते हैं, पर चलो कोई बात नहीं, धीरे धीरे तो हम यहाँ पर सीख ही जाएंगे कि कौन सा सामान हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ग्रिल है, अच्छा यहाँ पर हम टोस्टर वगैरह टोस्ट कर सकते हैं, ठीक है भाई, टोस्टर वगैरह टोस्ट कर सकते हैं। और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या चीज़ें टोस्ट कर सकते हैं, मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है चीज़ें कैसे काम करती है, पर चलो कोई बात नहीं, धीरे धीरे तो सीख ही जाना ये सब। एक मिनट इसको सेट करके रख लेते हैं, ठीक है भाई। यहाँ पर हमने ये सब कुछ चीज़ सेट कर दी है, ये पता नहीं कैसे यूज़ करते हैं, पर चलो कोई बात नहीं। एक मिनट यहाँ पर एक करके देख ले क्या, मैं सोच रहा हूँ एक बार चेक करके देख लेते हैं कि कैसे हम बना सकते हैं। आ, एक मिनट ये फ्रिज को देखे कहाँ लगता है। आ, मेरे ख्याल से हमको फ्रिज को ना बाहर ही रखना पड़ेगा भाई, अंदर की तरफ तो जगह ही नहीं बची, बहुत छोटा है ये, पर चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है भाई। यहाँ पर हमने फ्रिज वगैरह रख दिया है, ठीक है भाई। अब हम क्या इसके अंदर कुछ सामान को रख सकते हैं कि नहीं रख सकते, ये भी देखते हैं। मुझे पता नहीं भाई यहाँ पर चीज़ों को कैसे इस्तेमाल करते हैं। एक मिनट इसमें ऐड कर सकते हैं, क्या बात है भाई। एक मिनट इनमें से ना हम ना रोल को निकाल के मैं सोच रहा हूँ एक बार फ्राई करके देख लेते हैं कि यहाँ पर रोल बनता कैसा है। कि अगर यहाँ पर कस्टमर आया और भाई हम मेरे को बनाना नहीं आया ना तो मेरे पे बहुत चिड़का मारेगा बंदा।
तो एक काम करते हैं, पहले इसको इसके अंदर ऐड करके देखते हैं। यार फ्रिज के अंदर ना हम कैसे सामान रख सकते हैं मुझे नहीं पता यार। मेरे ख्याल से भाई इसके अंदर ना हम खाली बियर वगैरह या फिर कोल्ड ड्रिंक वगैरह रख सकते हैं, उसके अलावा यहाँ पर हम कुछ भी नहीं डाल सकते, ऐसा मुझे लगता है भाई, क्योंकि यहाँ पर कोई ऑप्शन ही नहीं आ रहा ऐड करने का। अगर आता ना तो मैं यहाँ पर ऐड कर सकता, लेकिन देखो यहाँ पर मैं चॉकलेट को डालने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन ये ऐड ही नहीं हो रहा है। तो मेरे ख्याल से भाई यहाँ पर हम चॉकलेट वगैरह नहीं डाल सकते, मतलब अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं डाल सकते। जैसे कि यहाँ पर हम पास कोल्ड ड्रिंक या बियर वगैरह ये सब डाल सकते हैं, उसके अलावा यहाँ पर हम कुछ भी डाल नहीं सकते। फिलहाल भाई यहाँ पर मैंने एक हॉट डॉग निकाल तो लिया है, तो उसको ग्रिल करके देखते हैं इसे ग्रिल कैसे करते हैं। ठीक है एक मिनट यार, ये हमेशा टेढ़ा क्यों लग रहा है? मैं इसको पहले सीधा करके लगाऊँ, ये टेढ़ा ही घूमी जा रहा है। तो एक मिनट इसको ऐसे रखना है, चलो ठीक है, हाँ अब जाके सीधा लगा ये। तो इसको इसके अंदर डाल के देखते, ओ डाल दिया, ठीक है भाई। और यूज़ करके देखते हैं, ओ अब जाके भाई यहाँ पर एक ग्रिल हो रहा है, और देखेंगे ग्रिल होने के बाद ये कैसे काम करता है। तो ग्रिल हो गया क्या ये? मुझे कैसे पता लगा भाई ये ग्रिल हो भी चुका है कि नहीं? ओ हो गया, ठीक है ठीक है। यहाँ पर लाइट जलती है मेरे ख्याल से। नहीं नहीं थोड़ी और देर मुझे इसे करना पड़ेगा, एक मिनट थोड़ा और इसे गर्म होने दो, देखते हैं भाई यहाँ पर किसे कितना गर्म होने के बाद ये पक जाता है। मेरे को लगता है ज़्यादा पकाने से ये कहीं काला ना हो जाए। ओ भाई बन चुका है। एक मिनट इसको यहाँ पर रख के देखे क्या? नहीं भाई ऐसे तो यूज़ नहीं कर सकते इसको हम। यार इसको बनाते कैसे है? इसके अंदर का मटेरियल किधर गया? अंदर सॉसेज वगैरह डालते हैं ना, वो कहाँ गया? ये तो खाली खाली सा लग रहा है मेरे को। यार इसके अंदर का जो सामान था वो कहाँ चला गया? लगता है वो भी मुझे खरीदना पड़ेगा यहाँ से। खैर भाई यहाँ पर मुझे ये पकाना तो आता नहीं है, क्यों ना भाई यहाँ पर मैं एक बंदा ही हायर कर लूँ। हाँ एक काम करते हैं, बंदे को हायर करके देखते हैं कि वो कैसे बनाता है। तो भाई यहाँ पर मैंने बंदा हायर तो कर लिया, लेकिन वो यहाँ पर मुझे दिख नहीं रहा है। एक मिनट, ये कहीं वो दूसरी दुकान में तो नहीं चला गया? मैंने इस दुकान के लिए रखा था, वो दूसरी दुकान में चला गया मुझे लगता है, क्योंकि यहाँ पर मैंने एक बंदे को हायर तो करा था लेकिन वो मेरे को कहीं दिख नहीं रहा है। वो लगता है हमारी दूसरी दुकान में चला गया, मुझे जाके देखना चाहिए। एक मिनट यहाँ पर दोबारा ट्राई करके देखते हैं, ठीक है। तो अरे इसको ट्राई करके देखते हैं। ठीक है भाई यहाँ पर मैंने बंदा हायर तो कर लिया लेकिन मुझे कहीं दिख नहीं रहा है वो। तो मेरे को लगता है भाई वो हमारे ना दूसरी दुकान में जाके हमारा वेट कर रहा है। मैं जाके एक बारी देख ही लूँ कि भाई वो कहाँ पर है। फिलहाल भाई यहाँ पर दुकान की हालत देखो कितनी ज़्यादा ख़राब है, हर सामान यहाँ वहाँ बिखरा हुआ है। पर चलो कोई बात नहीं, इसको तो हम बाद में सेट कर लेंगे। फिलहाल भाई यहाँ पर हमने जो वर्कर हायर करा था वो इसी दुकान में तो दिख नहीं रहा, तो पक्का वो दूसरी दुकान में ही खड़ा होगा। एक बार जाके कंफर्म कर लेते हैं। अरे यार ये तो यहाँ पर खड़ा हुआ है भाई, तेरे को इस दुकान में नहीं जाना, तेरे को जाना दूसरी दुकान में। अब इसको कैसे समझाओ भाई कि तेरे को यहाँ पर काम नहीं करना, तेरे को दूसरी दुकान में काम करना है। फिलहाल भाई यहाँ अच्छा cellzo Shop, अच्छा यहाँ पर हम बंदा खड़ा सकते हैं, दूसरी दुकान में नहीं खड़ा सकते मेरे ख्याल से।
अरे यार ये क्या प्रॉब्लम है। फिलहाल भाई यहाँ पर मैंने बंदे को हटा दिया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा भाई ये गेम कैसे काम करती है, ठीक है। पर चलो कोई नहीं, धीरे धीरे ही समझेंगे। मेरे ख्याल से ना भाई हम उसको एक ही जगह में खड़ा सकते हैं और जहाँ पर मैंने खड़ा है उधर ही वो काम करेगा। तो देखो भाई यहाँ पर तो वो कोई वर्कर खड़ा ही नहीं हुआ, मतलब यहाँ पर मुझे खुद से काम करना पड़ेगा। और जो मेरी पुरानी दुकान है उधर एक वर्कर मैं लगा सकता हूँ, वहाँ पर ही वो काम करेगा। तो शायद ऐसा कुछ मुझे करना पड़ेगा, पर चलो कोई बात नहीं, हम ये काम भी कर देंगे। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर काम करने के बाद जो पैसे हमें मिलेंगे ना वो मिलेंगे काफ़ी ज़्यादा। तो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफ़ी होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना, क्योंकि आने वाली वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। लेकिन तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।